हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं मोलस्क से। मोलस्क हमारा एक ऐसा फाइलम जहाँ हमें ऐसे ऑर्गेनिज्म मिलेंगे कि उनकी बॉडी पे शेल्स प्रेजेंट होंगे। जैसे यहाँ पे डिफरेंट स्ट्रक्चर्स आप देख रहे हैं, ये डिफरेंट स्ट्रक्चर्स जो हैं सभी स्ट्रक्चर्स हैं, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म से फॉर्म होने वाले हैं। ये एक तरह से प्रोटेक्टिव कवर्स है जो उनकी बॉडी के ऊपर फॉर्म होती है, उसके अंदर लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करता है। और ये डिफरेंट डिज़ाइन है, इसको लेके एक, एक कल्चरिंग भी होती है, इसके थ्रू हम ये डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हमें फॉर्म होते हैं, तो वो भी ग्रो की ग्रो भी किए जाते हैं। अब different structure, different design, different patterns आप यहाँ ऑब्जर्व कर रहे हैं। ऐसे ऑब्जर्व अब जो हम आर्टिफिशियली ये इनको जब ग्रो करते हैं उस टाइम ये स्ट्रक्चर्स हम फॉर्म भी करते हैं। तो मोलस्क जो है हमारा एक सेकेंड लार्जेस्ट किंगडम है आफ्टर आर्थ्रोपोडा। जो प्रीवियस डिस्कस किया था वो हमने आर्थ्रोपोडा किया था वो, और हमारा जो है वो लार्जेस्ट फाइला था एनिमल किंगडम में, और यही हमारा मोलस्क जो है सेकेंड लार्जेस्ट फाइला है। यहाँ पे हमें ऐसे ऑर्गेनिज्म मिलेंगे, मेनली एक्वेटिक मिलेंगे, और एक्वेटिक फ्रेश वाटर और सी वाटर दोनों मिलेंगे, उसके साथ साथ हमें टेरेस्ट्रियल मिलेंगे। लेकिन इनकी बॉडी पे सबसे इंपॉर्टेंट थिंग या इंपॉर्टेंट करैक्टरिस्टिक क्या है, इनकी बॉडी पे क्या होगा, इनकी बॉडी पे होगा, इनकी बॉडी पे जो मिलेगा हमें, मिलेगा हमें क्या, हमें मिलेगा शेल मिलेगा। क्लियर, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे। और फिर हम बात करें नेक्स्ट इनके जो अदर करैक्टरिस्टिक फीचर्स हैं उनकी बात करना स्टार्ट करें। फर्स्ट जो हम हमेशा हर वीडियो में बात करते हैं कि इनका जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है वो क्या क्या रहेगा। तो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन से पहले हमें एक पॉइंट गिवन जो ही मैंने प्रीवियसली डिस्कस भी किया, they are the second largest phyla in animal kingdom. तो फाइलम जो पढ़ते भी वैसे हम एनिमल किंगडम में ही पढ़ते हैं, प्लांट में हम डिवीजन डिस्कस करते हैं। और ये हमारा जो सेकेंड लार्जेस्ट फाइला है जहाँ पे हमें लार्ज अमाउंट में स्पीसीज मिलेंगे। ठीक, अब नेक्स्ट हम बात करना स्टार्ट करें तो यहाँ पे जो हमारे डिफरेंट पैरामीटर्स तो हमने यहाँ पे यूटिलाइज़ किया है। एक हमने बॉडी ऑर्गेनाइजेशन लिया है, जर्म लेयर लिया है, सीलोम लिया है, सिमेट्री लिया है। तो यहाँ पे जो जर्म लेयर है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक है, उसके साथ ऑर्गेनाइज की बात करें तो ऑर्गन लेवल है, दैट मीन्स कि डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम्स मिलेंगे यहाँ पे, जो डाइजेस्ट सिस्टम है या एस्की सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, ये चीज़ें मिलेंगी यहाँ पे। उसके साथ साथ हम बात करें जर्म लेयर ट्रिप्लोब्लास्टिक है, थ्री डिफरेंट लेयर्स हैं, ectoderm, mesoderm, endoderm. Ectoderm outer layer हो गया, मेसोडर्म मिडल लेयर हो गया, इंडोडर्म इनर लेयर हो गया, and all three layers help in forming the different kinds of tissue, and these tissue will differentiate and form organs. Clear. तो नेक्स्ट बात करें हम जो इसके बाद ट्रिप्लोब्लास्टिक के बाद सीलोमेट। सीलोमेट जो है यहाँ मिलेंगे हमें, that mean they have body cavity, and body cavity जो है वो ओपन स्पेसेस हैं जो बॉडी में प्रेजेंट होंगे, और ये ओपन स्पेस जो बॉडी में प्रेजेंट है ये हेल्प करेंगे ये हेल्प करेंगे किसमें, ये मेनली फॉर्म करेंगे जो है डिफरेंट ओपन स्पेस फॉर्म करने हेल्प करेंगे, और ये स्पेसेस जो है यूटिलाइज होंगे स्टोर के लिए या डिफरेंट जो वाइटल ऑर्गन्स है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये स्पेस यूटिलाइज होंगे। फिर नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट थिंग मिल रहा है यहाँ पे भी हमें बायलेटरल सिमेट्री मिली है। मोस्ट ऑफ द केसेस जो हमने प्रीवियस डिस्कस किए हैं, जो आगे फर्दर डिस्कस भी करेंगे, उन सभी में हमें मिलेगा क्या, बायलेटरल सिमेट्री मिलेगी। That means इनमें राइट एंड लेफ्ट पार्ट जो होंगे सिमेट्री होंगे, सिमिलर होंगे। क्लियर। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पेज जहाँ पे हमने मेन जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन जो है वो यहाँ डिस्कस किया है। अब जो फर्दर जो अदर करेक्टरिस्टिक हैं यहाँ पे हमें मिलते हैं किसमें, मोलस्क के केस में, वो डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। वो करेक्टरिस्टिक है, फर्स्ट है हमारा हैबिटेट और फिर सेगमेंटेशन है। तो जब इनका फर्स्ट करेक्टरिस्टिक हम बात करें हैबिटेट, अभी मैंने प्रीवियसली बात किया कि ये टेरेस्ट्रियल एक्वेटिक दोनों मिलेंगे, और एक्वेटिक में ऑल काइंड जो मरीन वाटर वहाँ मिल रहे हैं, फ्रेश वाटर वहाँ मिल रहे हैं, तो ये हर जगह मिलेंगे हमें, टेरेस्ट्रियल मिलेंगे, एक्वेटिक मिलेंगे। मरीन में और फ्रेश से बात करें पाइला भी हम आगे डिस्कस करेंगे, P I L A Pila जो है वो फ्रेश वाटर में मिलता है। उसके साथ साथ जो है दूसरी जो अदर स्पीसीज ऑक्टोपस की बात करें ये हमें मरीन में मिलेगा। ठीक, पाइला टेरेस्ट्रियल ही मिलता है, वाटर ही मिलता है, इसलिए इसे एम्फीबियन बोलते हैं। लेटर ऑन इसके बारे में डिस्कस भी करना है हमें डिटेल में। ठीक, तो ये हो गया हमारा हैबिटेट कि जहाँ हमें मिलते हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है इनके सेगमेंट्स की, तो इनकी बॉडी अगर हमें मिलेगी तो बॉडी इनकी अनसेगमेंट होती है, मतलब हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे कि ये हेड रीजन है, ये एब्डोमेन रीजन है, थोरेक्स रीजन है। कुछ में हेड लाइक अपीयरेंस होगी, हेड लाइक स्ट्रक्चर्स मिलेंगे, डिफरेंशियल स्ट्रक्चर मिलेंगे, डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर मिलेंगे, लेकिन उनको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं कि जैसे अपनी बॉडी है, ह्यूमन की बॉडी है, ये हेड है, ये नेक है, ये थोरेक्स है, एब्डोमेन में हम क्लासीफाई कर लेते हैं, लेकिन यहाँ हम क्लासीफाई नहीं कर पाएंगे। तो इसे यहाँ गिवन भी है कि जो हमारा सेगमेंटेशन का पार्ट है वो जो है हमें यहाँ मिलता है अनसेगमेंट बॉडी, लेकिन differentiated into three part. Three part में डिफ्रेंशिएट हो रहा है, एक हेड मिल रहा है हमें, दूसरा फुट मिल रहा है, तीसरा विसरल हम मिल रहा है। तो हेड का मिली हमें पता है कि वहाँ सिफिलाइजेशन होगा, सिफिलाइजेशन मीन्स वहाँ ब्रेन लाइक या सेंसरी ऑर्गन्स वहाँ अवेलेबल होंगे, जिससे कि ये सेंस करेंगे अपने एनवायरनमेंट के बारे में, उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करेंगे। ठीक, वहीं हम बात करें नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर मिलेगा फुट मिलेगा। फुट क्या करेगा, हेल्प करेगा इन्हें लोकोमोट करने में, क्रॉल करने में, जैसे पाइला हो गया, सीपिया हो गया, इनमें हम देखते हैं, या स्नेल हो गया, जो हेल्प करेगा इन्हें क्रॉल करने में। ठीक, यूजली क्योंकि ये टेरेस्ट्रियल भी मिलते हैं, एक्वेटिक भी मिलते हैं, सिस्टम मिलते हैं, तो मेनली टेरेस्ट्रियल सिस्टम में या मेनली कुछ ऐसे, कुछ ऐसे हैं जो कि जो सी या सी या मरी फ्रेश वाटर में सर्वाइव करते हैं और ग्राउंड पे क्रॉल करते हैं, तो उनमें हम देखते हैं कि क्रॉलिंग ऑर्गन जो है वहाँ प्रेजेंट होते हैं।
वो मेनली क्या लोकोमोशन में हेल्प कर रहे हैं, मूव करने में हेल्प कर रहे हैं, एक जगह से दूसरे जगह जाने में हेल्प कर रहे हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट है विसरल हम्प। विसरल हम्प जो है ऑर्गन है जो मेनली रिलीज करता है, a kind of material release करता है, जिससे शेल फॉर्मेशन स्टार्ट होती है, जिससे शेल फॉर्मेशन होती है। तो यहाँ पे हम जो बात करें, यहाँ पे विसरल हम्प की बात करें तो विसरल हम्प एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि हेल्प करता है किसमें, मेंटल फॉर्मेशन में, मेंटल रिलीज करता है, मेंटल जो है वो शेल फॉर्म करती है। तो इसे डिटेल में डिस्कस करते हैं विसरल हम्प में होता क्या। विसरल हम्प में होता क्या है कि ये रिलीज़ करता है मेंटल, विसरल हम्प क्या रिलीज़ कर रहा है, मेंटल रिलीज़ कर रहा है, और मेंटल जो है वो फॉर्म कर रहा है शेल। क्या फॉर्म कर रहा है, शेल फॉर्म कर रहा है। तो हमारे पास अब इसके अकॉर्डिंग विसरल हम्प, विसरल हम्प के अकॉर्डिंग जो है या मास के अकॉर्डिंग जो है हम, अ, जो है पूरे फाइलम को डिवाइड भी करते हैं इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग। कुछ ऐसे हैं जो हमें मिलते हैं, अ, शेल मिलेगी हमें बॉडी के बाहर मिलती है, शेल जो मिलेगी बॉडी के बाहर मिलेगी। जैसे हम बात करें एग्जांपल हमारे पास है पाइला का, हमारे पास पाइला का जो एग्जांपल है उसमें हम देखते हैं कि यहाँ पे जो, अ, शेलिंग फॉर्मेशन होती है वो बाहर होती है। अभी डायग्राम में भी मैंने रिप्रेजेंट कर रखा है, बताऊंगा आपको। वहीं इंटरनल, अ, किसे मिलेगा हमें, सीपिया में। सीपिया में जो शेलिंग होगी वो इंटरनल होगी। और वहीं ऑक्टस, ऑक्टोपस की बात करें तो यहाँ पे ऑक्टोपस में ये होता नहीं, शेल नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। किसके केस में, ऑक्टोपस, ऑक्टोपस के केस में। यही देखा होगा आपने बहुत सारी मूवीज़ में या जो है, अ, डिस्कवरीज पे या दूसरे चैनल पे जो वीडियोज़ आती हैं उन वीडियोज़ में देखा होगा या यूट्यूब पे देखा होगा आपने कि इनका जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह है कि वो किस फ्लेक्सिबल है, फ्लेक्सिबल है, मास ऑफ ऑर्गन लाइक स्ट्रक्चर मिलता है जो किसी भी शेप से पास हो जाएगा, किसी भी होल से पास हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इनकी जो, अ, इनका जो स्टड, इनकी जो स्ट्रक्चर है उसमें शेलिंग है नहीं, स्केल्टन भी नहीं है, तो ईजिली जो है अपनी बॉडी किसी भी में फोल्ड कर लेते हैं। कौन? ऑक्टोपस। तो ये हो गया हमारा जो ये पोर्शन। वहीं स्पेस की बात करें, space between hump and mantle, जो हम्प और मेंटल के बीच में ये इस, अ, जो है ये हो गया हमारा हम्प हो गया, इससे बात करें ये हम्प हो गया, ये मेंटल हो गया, तो इन दोनों के बीच में space between hump and mantle is form mantle cavity. तो इनके बीच में क्या प्रेजेंट है, इनके बीच में प्रेजेंट है मेंटल कैविटी प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? Mantle cavity. Mantle cavity जो है यहाँ पे ही हमें क्या मिलेगा, मिलेगा हमें क्या मिलेगा, गिल्स लाइक स्ट्रक्चर मिलेंगे जो हेल्प करते हैं, जो हेल्प करते हैं क्या फॉर्मेशन में, गिल्स फॉर्मेशन में। और गिल्स जो है ये क्या करेंगे, ये गैसेस एक्सचेंज में हेल्प करेंगे। किसमें, मोलस्क के केसेस में। मोस्ट ऑफ द केसेस में हमें मिलेंगे जिसमें ये चीज़ें होती हैं। मेंटल है उसका शेल फॉर्मेशन होता है, मेंटल तो मिल जाएगा, यहाँ ऑक्टोपस में सेल फॉर्मेशन नहीं मिलती है हमें, ठीक। तो वहाँ मेंटल ही फॉर्म नहीं होगा, मेंटल का काइंड ऑफ मटीरियल है जो कि शेल फॉर्मेशन में हेल्प करता है। अब शेल कैसे फॉर्म होती है, शेल फॉर्मेशन के लिए या यहाँ के लिए जो मटीरियल मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं, तो अगर उसकी बात करें हम तो हमें पता है कि जो है वाटर बॉडी के अंदर जो है वाटर बॉडी में, वाटर बॉडी की बात करें हम तो वहाँ पे क्या प्रेजेंट है, वहाँ प्रेजेंट है कार्बन डाइऑक्साइड। जो एनिमल्स हैं वो क्या कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहे हैं रेस्पिरेशन के थ्रू, और ये वाटर बॉडी के अंदर प्रेजेंट है तो वाटर बॉडी में क्या है, वाटर मिल ही रहा है हमें, और ये फॉर्म कर देते हैं कार्बनिक एसिड। क्या फॉर्म कर रहे हैं, कार्बनिक एसिड फॉर्म कर रहे हैं। कार्बनिक एसिड जो है वो मेनली है प्रोवाइड क्या करता है, कार्बोनेट आयन प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड कर रहा है, S C O three carbonate ion provide कर रहा है। अब ये कार्बोनेट आयन जो है हमें हेल्प करता है शेल फॉर्मेशन में। कैसे करता है वो देखते हैं। कार्बोनेट आयन जो हमारे पास है एच सी ओ थ्री जो है हमारे पास, ये रिएक्ट करेगा, किससे रिएक्ट करेगा, ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्रेजेंट है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड वाटर प्रेजेंट है, इसके साथ रिएक्ट करेगा। रिएक्ट करने के बाद जो है फॉर्म करना स्टार्ट करता है कैल्शियम कार्बोनेट। अब ये जो प्रोसेस है, इन्हीं प्रोसेस को, इन्हीं मटेरियल्स को यूटिलाइज करके शेल फॉर्म करते हैं, और यही प्रोसेस यूटिलाइज होती है सी के अंदर लाइम स्टोन की फॉर्मेशन में। क्लियर? तो इस वे में जो है ये एक्टिविटीज़ होती हैं और ये फॉर्म करते हैं। दूसरा वही ऑयस्टर फॉर्मेशन जो है हमारे पास एक पर्ल इंडस्ट्री है जो क्या करती है, पर्ल फॉर्म करती है, ऑयस्टर फॉर्म करती है। वो कैसे क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, सैंड यूटिलाइज करते हैं। क्या करते हैं, सैंड यूटिलाइज करते हैं। कब, जब ये हम मोलस्क ग्रो कर रहे होते हैं, सीप्स को ग्रो कर रहे होते हैं, या जो डिफरेंट इसमें सीपिया हो गया इनको ग्रो कर रहे हैं, तब वो क्या करते हैं, उस टाइम जब ग्रो हो, ग्रोथ होती है तो यहाँ पे मेंटल के बीच में, मेंटल जैसे ये पोर्शन मेंटल हो गया, इसके बीच में सैंड डाल, सैंड पुट कर देंगे, सैंड पुट कर देंगे, सैंड पुट कर देंगे, तो यहाँ पे जो है ग्रो नहीं कर पाएगा। ये हमेशा क्या होता है, इंटरनल टू एक्सटर्नल होता है, इंटरनल टू एक्सटर्नल होता है कुछ में, कुछ में एक्सटर्नल टू इंटरनल होता है, इंटरनल टू एक्सटर्नल होता है कुछ में, कुछ में एक्सटर्नल टू इंटरनल। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है हम सैंड डाल देते हैं। सैंड डालने के बाद जब यहाँ ग्रोथ स्टार्ट होगी तो हमें इस तरह के बहुत सारे पैटर्न्स जो हैं वो दिखाई पड़ेंगे। किसके, किसके नियर, सैंड के नियर, इस तरह। तो हमें जो काफ़ी अच्छे और लुक वाइज काफ़ी अच्छे स्ट्रक्चर मिलते हैं जिनके के अकॉर्डिंग जो है हम इनको जो एज ए ऑर्नामेंटल प्रोडक्ट जो है बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और बहुत बड़ी इंडस्ट्री है हमें मिलती है इसकी जापान में, साउथ कोरिया में ये काफ़ी ज़्यादा फ्लरिश हो रही है इंडस्ट्री, क्योंकि ये वर्ल्ड लेवल पे, वर्ल्ड को जो है पूरे वर्ल्ड में ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, ठीक। तो ये सारी चीज़ हो गई यहाँ पे बिजनेस रिलेटेड। अब नेक्स्ट हम बात करें डाइजेस्ट सिस्टम की। तो जो यहाँ डाइजेस्ट सिस्टम है, डाइजेस्ट सिस्टम में मिलता है हमें क्या है, माउथ में एक रेस्पिंग ऑर्गन मिलता है। रेस्पिंग मीन्स हो गया ग्रेस्प करना, पकड़ना। तो एक ऑर्गन मिलता है that is known as radula, जिसे क्या बोलते हैं, रेडुला बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रेडुला। रेडुला हेल्प करेगा इसमें फूड को कॉट करने में, कट करने में, कॉट करने में हेल्प करेगा, और फिर जो है उसका डाइजेशन चलेगा।
बॉडी के अंदर। तो ये हो गया हमारा डाइजेस्ट सिस्टम की बात। अब नेक्स्ट हम बात करना स्टार्ट करें किसकी, हम बात स्टार्ट करें हम रेस्पिरेशन की। तो रेस्पिरेशन जो यहाँ परफॉर्म हो रहा है वो गिल्स के थ्रू हो रहा है। रेस्पिरेशन जो यहाँ परफॉर्म हो रहा है किसके थ्रू हो रहा है, गिल्स के थ्रू हो रहा है। अब गिल्स में रेस्पिरेशन की बात करें तो हमें पता है कि सिंपली गिल्स, गिल्स की हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस हैं या बुक गिल्स होंगे, इस तरह के स्ट्रक्चर्स होंगे। इन यहाँ पे ये जो गैप दिख रहे हैं इन्हें हम स्लिट्स बोलते हैं। इन स्लिट से जब एयर पास, जब सॉरी वाटर पास होगा, वाटर पास होने पे जो है उसके जो गैसेस प्रेजेंट है वो गैसेस एक्सचेंज हो जाएंगी। उसके साथ जो इसमें डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो जो है मोलस्क यूटिलाइज कर लेंगे। उसके साथ साथ बात करें नेक्स्ट पुल्मोनरी। अभी हमने कहा कि जो है हमारी जो वो टेरेस्ट्रियल है, एक्वेटिक है। तो जो फर्स्ट केस यहाँ गिवन है गिल्स वाला, ये हमें किसमें मिलेगा, ये मिलेगा हमें एक्वेटिक के केस में। किस केस में, एक्वेटिक के केस में हमें ये मिलेगा। और वहीं अगर हम बात कर दें टेरेस्ट्रियल की बात करें तो टेरेस्ट्रियल केस में हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा पुल्मोनरी मिलेगा। किसमें, टेरेस्ट्रियल में। क्लियर। तो इस तरह इन ये दो वेज मिलेंगे, लेकिन ये एक में नहीं अलग-अलग मिलेगा। टेरेस्ट्रियल में हमें मिलेगा पुल्मोनरी मिलेगा, और वहीं एक्वेटिक सिस्टम में जो सर्वाइव करने वाले मोलस्क हैं उनमें हमें मिल जाएगा क्या, उसमें हमें मिल जाएगा, मिलेगा गिल्स मिलेगा। क्लियर। फिर अब जब नेक्स्ट मूव करते हैं हम, नेक्स्ट हमारे पास है एक्सक्रीशन। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन की बात करें तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे किडनी लाइक ऑर्गन मिलता है हमें। क्या मिल रहा है हमें, किडनी लाइक ऑर्गन मिल रहा है। That means यहाँ पे काइंड ऑफ ऑर्गन प्रेजेंट है that help in osmoregulation. जो भी मटेरियल्स हैं उनको ऑस्मो रेगुलेट करने में, ऑस्मोसिस के थ्रू जो है उनको फिल्टर करने में हेल्प करेगा। और फिर दूसरी बात करें, अब यहाँ जो प्रोडक्ट होगा, एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट होगा, वो यहाँ पे अमोनिया भी हो सकता है, यूरिया भी हो सकता है। तो ऐसे जो भी ऑर्गेनिम्स अमोनिया रिलीज कर रहे हैं वो हो गए अमोनियोटेलिक, वो क्या हो गए, अमोनियोटेलिक हो गए। और जो, अ, यूरिया रिलीज कर रहे हैं वो हो गए यूरियोटेलिक। अब ये अमोनियोटेलिक यूरियोटेलिक का मतलब क्या है, अमोनियोटेलिक का मतलब बताया मैंने कि जिनमें अमोनिया रिलीज होगा एज ए एक्सक्रीटिव वेस्ट, वो कौन से हो गए, अमोनियोटेलिक हो गए। और जिनमें यूरिया होगा वो यूरियोटेलिक हो गए। ऐसे एक यूरिकोटेलिक भी होता है जिनमें यूरिक एसिड फॉर्म होता है। अब बात करते हैं अमोनियोटेलिक यूरियोटेलिक बने कैसे। अमोनियोटेलिक जो है, मीन्स कि इनकी बॉडी में अमोनिया फॉर्म हो रहा है। अमोनिया एक जो है, अ, वेस्ट प्रोडक्ट है। हमारी बॉडी में भी अमोनिया फॉर्म होता है, लेकिन अमोनिया हमारी बॉडी में कन्वर्ट होता है, ह्यूमन की बॉडी में यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी में अमोनिया को रिमूव करने के लिए वाटर इतना अवेलेबल नहीं है, इसलिए ये अनदर फॉर्म में कन्वर्ट होगा, यूरिया में कन्वर्ट होगा, then we will, uh, remove from our body. उसके बाद हम अपनी बॉडी से रिमूव करते हैं। लेकिन अमोनियोटेलिक की बात करें, ये मेनली जितने भी एक्वेटिक ऑर्गेनिम्स हैं, हमारे फिशेज हो गए या जो है, uh, अदर हो गए, उन सब में, uh, जो है मेनली अमोनियोटेलिक होता है। क्योंकि वो वाटर बॉडी में सर्वाइव कर रहे हैं, उन्हें लार्ज अमाउंट में वाटर कंटिन्यूस सप्लाई हो रही है, तो उनकी बॉडी में ईजिली अमोनिया फिल्टर आउट हो जाता है। क्यों? क्योंकि अमोनिया को फिल्टर करने के लिए बॉडी को लार्ज अमाउंट में वाटर चाहिए, जो कि उन्हें सराउंडिंग से मिल जाता है, इसलिए जो है वो अमोनियोटेलिक है। लेकिन जो टेरेस्ट्रियल पे हैं उन्हें इतना वाटर सप्लाई मिलता नहीं, इसलिए वो क्या करते हैं, इसको अमोनिया को कन्वर्ट करते हैं यूरिया में। क्लियर? तो ये हो गए हमारे अमोनियोटेलिक, यूरियोटेलिक। अब नेक्स्ट हम बात करें इनमें नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम दो हैं, गैंग्लिया सेल्स प्रेजेंट है और न्यूरॉन प्रेजेंट है। गैंग्लिया काइंड ऑफ मैटर है जो कि नर्व सेल के अराउंड प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? और न्यूरॉन यहाँ प्रेजेंट है तो जो नर्वस, जो मैसेज ट्रांसफर होगा किस थ्रू होगा, नर्वस सेल के थ्रू होगा, जिससे गैंग्लिया हेल्प करेंगे। अब सेंसरी ऑर्गन की बात करें, सेंसरी ऑर्गन ऐसे ऑर्गन जो एटमॉस्फेयर में या हमारे सराउंडिंग में होने वाले चेंजेस हैं उन चेंजेस को रिकॉर्ड करेंगे। उन चेंजेस को रिकॉर्ड करके जो है हमारी बॉडी से वैसा एक्शन परफॉर्म करवाएंगे। तो वो जो सेंसरी ऑर्गन्स हैं वो हमें मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं? वो हमें मिलते हैं मोलस्क के इंटीरियर हेड रीजन में। कहाँ पे? इंटीरियर हेड रीजन जो है वहाँ पे हमें ये मिलेंगे। अब नेक्स्ट हम बात करें किसकी, नेक्स्ट हम बात करें रिप्रोडक्शन की। रिप्रोडक्शन में यहाँ पे आता है कि यहाँ पे सेक्स सेपरेट है। क्या है? सेक्सेस जो हैं सेपरेट हैं, that mean mail और फीमेल अलग अलग हैं। और उसके साथ साथ इनमें कॉपुलेटरी ऑर्गन मिलता है हमें, और कॉपुलेटरी ऑर्गन के प्रेजेंट के होने के कारण यहाँ पे क्या है, हमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन मिलती है। अब इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो गया, बेबी ग्रो करना स्टार्ट करेगा। अब बेबी की जो ग्रोथ हो रही है, डेवलपमेंट हो रही है, वो कैसी हो रही है, तो हम देखते हैं कुछ केस में हमें डायरेक्टली ग्रोथ मिलेगी। क्या मिलेगी? डायरेक्टली ग्रोथ मिलेगी। मीन्स कि डायरेक्टली जो है एग से जाइगोट, एक फर्टिलाइज हुआ, जाइगोट बना, जाइगोट से वो स्ट्रक्चर फॉर्म होना स्टार्ट हुआ जो कि एडल्ट के सिमिलर होगा। लेकिन हम कुछ केसेस में देखते हैं कि वहाँ पे क्या होगा, एडल्ट से डिसिमिलर एक स्ट्रक्चर फॉर्म होगा फर्स्ट, उसके अंदर मेटामॉर्फोसिस होगा। मेटामॉर्फोसिस होने के बाद, मेटामॉर्फोसिस होने के बाद जो है वो फिर फर्दर जो है, फर्दर जो है वो एडल्ट की तरफ मूव करेगा। तो हमें यहाँ पे दोनों चीज़ देखने को मिलती है, यहाँ पे इनडायरेक्ट डेवलपमेंट भी अवेलेबल है और डायरेक्ट डेवलपमेंट भी अवेलेबल है यहाँ पे। तो ये चीज़ हो गया यहाँ पे रिप्रोडक्शन का। और इसी के साथ यहाँ पे हमारे जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। अब जो हमारा यहाँ पे मोलस्क का बचा हुआ वो बचा हुआ यहाँ पे डिफरेंट एग्जाम्पल जो एनसीईआरटी में गिवन है। कुछ एक एग्जाम्पल मैंने इंक्लूड किया है। फर्स्ट हमने इंक्लूड किया है पाइला। पाइला के बारे में मैंने बताया भी अभी कि यहाँ पे जो है सिंपली एक एक्सटर्नल इन पे जो है शेल फॉर्म होती है। तो ये आप इजीली ऑब्जर्व कर रहे हो कि यहाँ पे किस तरह इनकी बॉडी के ऊपर शेलिंग फॉर्म हो रखी है। तो ये शेलिंग जो है इनकी बॉडी के ऊपर ये इस तरह फॉर्म हो रखी है। मैंने ये बताया भी था पर्ल फॉर्म कैसे करते हैं। यहाँ पे सैंड पार्टिकल डाल देंगे और सैंड पार्टिकल के अराउंड जो है ये आके जो स्ट्रक्चर है, शेल है, विसरल मास है वो या मेंटल है वो एक्यूमुलेट होना स्टार्ट कर जाएगा और इस तरह हमें स्ट्रक्चर मिलेगा। ठीक, और ये जो है ये हो गए इनके जो सेंसरी ऑर्गन्स हो गए, इसके थ्रू सेंस ये करेंगे। ठीक, ये एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात कर ली। अब जो पाइलाज हैं उन्हें एम्फीबियन बोलते हैं because ये वाटर और वाटर के बाहर दोनों रहते हैं। ठीक, और मेनली ये फ्रेश वाटर में मिलते हैं। उसके साथ साथ ये एस्टिवेशन शो करते हैं। क्या करते हैं? एस्टिवेशन शो करते हैं। हमारे पास एक समर स्लिप होता है, एक विंटर स्लिप होता है। समर स्लिप का मतलब हो गया कि कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है समर के टाइम क्या होगा, वो जो है किसी बुरोज में या डार्क एरियाज पे जो है जाके छिप जाएगा। ठीक, कब तक के लिए? जब तक समर सीजन रहेगा। ठीक, सेम ऐसे जो है कुछ ऐसे हैं जो कि विंटर कॉज करें, विंटर स्लिप करेंगे। विंटर के टाइम जो है वो अपने को हाइड कर लेंगे। तो विंटर में जो अपने आप को हाइड करते हैं उन्हें हम बोलते हैं हाइबरनेशन। उस प्रोसेस को या उसके लिए टर्म देते हैं हम हाइबरनेशन। और जो समर में होती है उसके लिए हम यूज़ करते हैं एस्टिवेशन। तो यहाँ पाइला केस में हमें एस्टिवेशन देखने को मिलता है। फिर हमारे पास सीपिया है जिसे हम कटल फिश भी बोलते हैं। क्लियर, ये सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पे। और उसके साथ साथ हमारे पास पिंकटाडा है। पिंकटाडा इसे बोलते हैं पर्ल ऑस्टर। पर्ल इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला, ग्रो करने वाला जो है, आ, है तो क्या है, पिंकटाडा है। ये आप सिंपली यहाँ पे देख भी रहे हो यहाँ पे क्यों हम इसे कल्चर कर रहे हैं, कल्चर करने का पर्पज़ क्या है। ये कल्चर करने का पर्पज़ ये हो रहा है क्योंकि ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, ये हमें बीड्स प्रोवाइड करते हैं। बीड्स जो हमें मिलते हैं सीप के अंदर, वो सीप जो फॉर्म होती है वो पिंकटाडा में फॉर्म होती है। और ये हमें इस तरह के यहाँ पे सीप मिलते हैं जिनका यूज़ होता है डिफरेंट जो ऑर्नामेंटल्स ऑर्नामेंट हैं उनको फॉर्म करने में। यहाँ पे आपको एक चैन दिख भी रही है बीड्स की, ये फॉर्म किससे हुई है, ये जो हमें पिंकटाडा में मिल रहे हैं ये। और यही रीज़न इन्हें क्या बोलते हैं, पर्ल ऑस्टर बोलते हैं। और एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है इसकी जो है जापान में, कोरिया में, ठीक, और पूरे वर्ल्ड में ये जो है सप्लाई करते हैं वहाँ से। फिर नेक्स्ट हमारे पास ऑक्टोपस जिसे डेविल फिश बोलते हैं। डेविल फिश बोलने का मेन रीज़न ये है कि अगर इसके इसमें अगर हम फंसते हैं, अगर हम फंसे इसमें तो हमारा निकलना नामुमकिन के बराबर है। हमारा निकलना जो है नामुमकिन, इसके एट पेयर ऑफ लेग्स हैं, उन एट पेयर ऑफ लेग में इतने टाइटली हमें पकड़ ले कि हम निकलना या किसी भी जो है प्रे का निकलना मुश्किल है। दूसरा इनकी जो बात करें, इनका जो स्ट्रक्चर है, इनके स्ट्रक्चर जो है वो एट पेयर है। उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, release blue and black, release blue and black mean for their defence. और क्यों रिलीज कर रहे हैं, रिलीज कर रहे हैं ब्लू ब्लैक कलर का रिलीज कर रहे हैं। और जो ब्लू ब्लैक कलर है वो क्या करता है, इन्हें डिफेंस प्रोवाइड करता है। कैसे, हमें पता है जो हमारा जो कलर है वाटर का वो ब्लूइश कलर है। कलर क्या है, ब्लूइश है। या डार्क में नीचे चले गए हम, डार्क में नीचे चले गए तो वहाँ पे ब्लैक कलर हो जाएगा। तो ब्लूइश ब्लैक कलर रिलीज होने से होता है क्या, इनके से इन्हें कहीं पे लगता है कि ये जो है इन्हें डिफेंस की नीड है या किसी से इन्हें डेंजर है, तो ये क्या करेंगे, ये पिगमेंट रिलीज़ करना स्टार्ट कर देंगे। अब वो क्या करेगा, वो जो पिगमेंट है ब्लू ब्लैक है, और ब्लू ब्लैक मिक्स होने के बाद जो है जब वाटर के अंदर कम्प्लीटली मिक्स हो जाएगा तो कुछ दिखाई नहीं पड़ेगा। क्यों? वाटर कलर और जो है इसके द्वारा रिलीज़ किया हुआ कलर सेम हो जाएगा। अब जो है ऐसा हो जाएगा तो वो अपीयर नहीं होगा, और वो अपीयर नहीं होगा तो होगा क्या, होगा ये कि ये इजली अपने आप को कैमोफ्लेज कर लेंगे। क्लियर? तो यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट हुआ। इसके साथ हमारे पास एक और एग्जांपल लॉलीगो का। क्लियर? तो ये डिफरेंट एग्जांपल्स हो गए, और ये हमारी पूरी बात हो गई किसकी, मोलस्का की। और यहीं पे हम कंप्लीट करते हैं मोलस्क। अब जो नेक्स्ट हम बात करें इकाइनोडर्मेटा बात करेंगे, और हमारा एक बचा हुआ फाइला एनालिड्स उसकी बात करेंगे। तो यहाँ पे हम कंक्लूड करते हैं।